Hello friends RT action committee में आपका स्वागत है। जैसा कि मैं आपको बताता चलूँ कि अभी मैं फॉरेन विज़िट पे था चाइल्ड सेफ्टी के लिए और वहाँ से लौटने के बाद जानकारी मुझे मिली है कि 23 सितंबर को पालक जागरूक समिति द्वारा बंद का आह्वान किया गया है, लेकिन हम लोग इसका विरोध कर रहे हैं। ये बंद जो है पूरा असंवैधानिक है। इन्होंने कहा है कि पीटीए की मांग इनकी है, एक मांग पीटीए की है, एक मांग जो है एनसीईआरटी किताबों को लेके है और एक मांग है फिफ्टी परसेंट जो है सिबलिंग की है। मैं तीनों मांगों के विषय में आपको बताना चाहता हूँ कि सबसे पहले तो हमने पीटीए के संदर्भ में अखबारों के माध्यम से अधिनियम के तहत जो प्रोविज़न है कि पचास रुपये देकर सभी स्कूल के सदस्य बनना है और उसमें जो सारी चीज़ें हैं, आरटी के कितने बच्चे हैं, नॉन टीचिंग स्टाफ का पेमेंट कितना है, बैलेंस शीट कितनी है और वहाँ पे आगे जो खर्चे हैं उसकी जानकारी वो सब पीटीए में आएगी और उसके बाद जो पैसा बच जाएगा या लॉस होगा तो उसके तहत ही फ़ीस बढ़ाई जाएगी। ये मामला तो ये हो गया। दूसरा मामला जो एनसीईआरटी किताबों के संदर्भ में था वो भी पर परमिशन जो है पेरेंट्स से लेकर ही करना था, लेकिन क्या होता है कि कई पेरेंट्स कहते हैं कि हम जो है सीबीएसई पैटर्न की जो किताबें हैं उसको हम प्राइवेट पब्लिकेशन का लेंगे। अब यहाँ पे दो सवाल खड़े हैं। और तीसरी एक मांग ये है कि सिबलिंग, तो सिबलिंग की कोई स्कूलें करती हैं, बहुत कम स्कूल है जो सिबलिंग की करती हैं। अब सिबलिंग का मसला ऐसा होता है कि जहाँ पे एक बच्चा आपका पढ़ रहा होता है वहीं दूसरे बच्चे को दाखिला बिना उसके यानी डायरेक्टली उसका हो जाता है, यानी फ्री में नहीं होता, पेड रहता है, लेकिन उसको कहते हैं सिबलिंग। अब ये तीनों मामलों को लेके इन्होंने एक स्टेटमेंट दिया, उसमें इन्होंने क्या कहा है कि असामाजिक तत्व जो है वो धक्का पहुंचा सकते हैं बच्चों को। अरे तो इसमें क्या बात हो गई कि भाई असामाजिक तत्व आप कैसा बोल रहे हो? असामाजिक तत्वों की जो बात कर रहे हैं, उन्होंने सारी जिम्मेदारी ये कह के अपनी टाल दी कि अगर कुछ भी कुछ कम ज़्यादा होगा तो उसकी जिम्मेदारी स्कूल की रहेगी। अरे ऐसा थोड़ी होता है। अरे बच्चों की सुरक्षा वो सबसे बड़ी प्राथमिकता होती है। आपको आंदोलन करना है, आप ज़रूर आंदोलन कर लिए, लेकिन किसी भी बच्चे को किसी प्रकार की सुरक्षा में उसमें गड़बड़ी आई तो वो पूरी जिम्मेदारी वो आंदोलन करने वाले की होगी। और हमने डिमांड की है कि सेक्शन 75 में इनके ऊपर में आपराधिक मामला, ये जन जागृति वाले जो पेरेंट की ये यूनियन बनी है इनके ऊपर में होना चाहिए, और नहीं हुआ तो हम लोग करवा देंगे। अगर एक भी बच्चे को कुछ कम ज़्यादा होता है, आप ध्यान रखिए स्कूल कोई बंद नहीं होगी, आप सारे बच्चे अपने स्कूल के आप भेजिए। और ये आंदोलन सिर्फ महाराष्ट्र में हो रहा है तो हम इसका विरोध कर रहे हैं और विरोध करते रहेंगे क्योंकि ये असंवैधानिक है। और हमारा आप चैनल देखते रहिए, आरटी एक्शन कमेटी के chairman SHAHID SHARIF, verification officer, verification committee. और आपको चैनल अच्छा लगता है तो लाइक करिए, नहीं है तो आपकी मर्ज़ी। Thank you so much.